दिल्ली की केजरीवाल सरकार की वाहनों के परिचालन की ऑड इवन व्यवस्था का असर बिहार में भी पड़ा है। बिहार के निबंधन कार्यालयों में पिछले कई दिनों से बरकरार लिंक फेल के संकट से उबरने के लिए निबंधन विभाग ने ये नया रास्ता खोजा है। अब प्रत्येक जिला के निबंधन कार्यालय को odd-इवन नंबर के अनुसार लिंक दिया जाएगा। सर्वर पर लोड बढ़ने पर इसके काम नहीं करने की समस्या से निपटने के लिए विभाग ने सर्वर को आधुनिक बनाने के बदले जुगाड़ का ये शॉर्टकट रास्ता अख्तियार किया है। इसी के साथ ही बता दें कि बिहार के 124 निबंधन कार्यालयों के क्रमांक के मुताबिक odd-इवन का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। ऑड क्रमांक वालों को 10 से 11 बजे तक लिंक मिलेगा तथा इवन नंबर वालों को 11 बजे से 12 बजे तक पहला लिंक मिलेगा। इसके बाद से हर एक घंटे के अंतराल पर उन्हें लिंक मुहैया कराया जाएगा। बता दें कि पारदर्शिता बरतने के उद्देश्य से निबंधन विभाग ने अपने सभी कार्यालयों को ऑनलाइन कर दिया है। अब दस्तावेजों का निबंधन ऑनलाइन होने लगा है। सभी निबंधन कार्यालय मुख्यालय के सर्वर से जुड़े हैं। लोड बढ़ा तो पिछले कुछ दिनों से सर्वर फेल रहने से निबंधन कार्य प्रभावित होने लगा। नवंबर में तो कई कार्यालयों में निबंधन पूरी तरह ठप रहा। इस समस्या से निपटने के लिए विभाग ने सर्वर को अत्याधुनिक बनाने के बजाय अब odd-इवन का रास्ता अख्तियार किया है। बता दें कि सूत्रों के अनुसार प्रदेश के सभी निबंधन कार्यालयों में प्रतिदिन 5000 से अधिक दस्तावेजों का निबंधन किया जा रहा है। अकेले पटना जिले में ही प्रतिदिन 500 से अधिक दस्तावेजों का निबंधन होता है। निबंधन विभाग की ओर से जारी इस नई सूची में कटिहार को 1000 नंबर से शुरू किया गया है। इवन नंबर होने के कारण इसे 11 बजे से लिंक दिया जाएगा, 12 बजे बंद कर दिया जाएगा। फिर 1 बजे से हर एक घंटे के गैप पर लिंक मुहैया होता रहेगा। इस संबंध में बिहार दस्तावेज नवीस संघ के प्रदेश अध्यक्ष उदय कुमार सिन्हा ने बताया कि odd-इवन से परेशानी कम होने के बजाय बढ़ने की आशंका है। SPN9 news room से श्रुति की रिपोर्ट।